मेरे गाउं में कहावत है जब लोग तुमारे खिलाफ बोलने लगे समझ लो तरक्की कर रहे हो सपने मत देखो सपने कभी सच नहीं होते तो क्या अपना सपना पूरा हो सब्सक्राइब लोग तुमारे खिलाइब लोग तुमारे खिलाइब लोगे देखगन की मोस्ट अबेटेड फिल्म भोला सिनेमा होस पर लेज हो चुकी है और लोगों से फिल्म को काफ़ अच्छा रिस्पांस भी मिल रहा है फिल्म बॉक्स ओफिस पर तगड़े कभाई भी कर रही है और सबी को फिल्म की स्टोरी भी बसंदा रही है पर आज हम यहां पर भोला फिल्म के सेकंड पार्ट को लेकर बात करने आए हैं भोला फिल्म के रिलीज होने के बात खाबरे आ रही हैं कि बहुत ही जल भोला फिल्म का सिक्वल भी देखने को मिल सकता है और एक इंटर्वियू में अजी देबगन ने बताया कि भोला फिल्म एक सिंगल फिल्म नहीं है भोला फिल्म के साथ वो एक यूरिवर्स त्यार कर रहे हैं इस यूरिवर्स की शुरुआत भोला फिल्म के साथ हो गई है और जैसा कि आप सबी को पता है भोला फिल्म को आजी कैथी फिल्म का सिक्वल भी बनता है तो आजे देबगन की भोला फिल्म का सिक्वल भी बने अजे देबगन ने इंटर्वी में कहा कि भोला फिल्म कैथी फिल्म का रिमेक नहीं है वो इस फिल्म से इंस्पायर है भोला फिल्म की स्टोरी भी कैथी फिल्म से थोड़ी चेंज है और कैथी फिल्म का सिक्वल बने या ना बने पर भोला फिल्म का सिक्वल जरूर बनेगा और भोला फिल्म का सिक्वल जरूर बनेगा और भोला फिल्म का सिक्वल बनेगा और भोला फिल्म के सिक्वल बनेगा य तो वो हमें कब तक देखने को मिलेगा इसके लिए आपको बता दें कि अभी तो भोला फिल्म में रिलीज हुई हूई और भोला फिल्म को लोगों से काफ़ी अच्छा रिसपांस मिल रहा है और अभी कुछ महनों तक तो सिनेमा हालस पर भोला फिल्म ही चलेगी इसके बाद पूला फ़ल में के सेकिंड पाइट के स्टूरी पर काम शुरू करेंगे और फल्म की स्टूरी को डिड्य करने में काफी समय लगेगा फल्म की स्टूरी अप्वलेट होने के बाद फिल्म की कास्टिंग को भी तैयार के जाएगा कुल मिलाकर भोला फिल्म का अगर सिक्वल बनता है तो वो हमें 2035 या 2026 से पहले तो देखने को नहीं मिलेगा यानि कि अभी हमें भोला फिल्म के सिक्वल के लिए धाई से तीन साल का इंदिजार करना पड़ेगा सबी लोग फिल्म के सेकंड पार्ट की स्टोरी को जानने के लिए काफी जादा एक्स्टाड़िड है और अब फिल्म की स्टोरी तो हमें थोड़े समय के बाद पता चली जाएगी पर तब तक हम भोला फिल्म को एंजॉई कर सकते हैं इसके साथ दोस्तों आज की वीडियो खत्त होती है मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक किले गुड़ बाई अपना खिया रखेगा और फाइनली थैंक्स वर वाचिए